असलाम अलेकूम, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रेसिपी मटन करी की और ये थोड़े अलग तरीके से बनती है मटन करी की रेसिपी जिसको टमाटर के साथ हम बनाएंगे और इसकी जो ग्रेवी है वो बहुत ही थिक बनेगी, बहुत ही चटपटी बनाने के लिए सबसे पहले बर्तन को अच्छे से गर्म कर ले और उसमें दो बड़े चमच मैंने सरसो का तेल डाल दिया है आपको भी तेल का इस्तिमाल कर सकते हैं और एक मीडियम साइज की प्यास को पहले फ्राई करके निकालना है तो दो से तीन मिनेट तक ही प्यास फ्राई हो जाएगी इसको ब्राउन कर ले ज्यादे इसको जलाने नहीं है बस हलका से इसे ब्राउन करना है और इसे निकालने प्यास को और इसके बाद इसी ओयल में मैं डाल दूँगी कुछ खड़े मसाले खड़े मसालों में चार लॉंग, चार काली मिर्च और दो हरी इलाईची एक छोटा टुकडा दाल चीनी का इसको डाल कर इसमें हलका सा फ्राई कर ले और साथ में ही इसके डाल देंगे मटन यहाँ पर मैंने 1 kg मटन लिया है, अच्छे से वाश करने के बाद इसको इसमें फ्राई कर लेंगे एक से दो मेरे तक चमच चलाने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी प्यास का पेस्ट और ये मैंने दो मीडियम साइस की प्यास का पेस्ट बना लिया है वो इसमें डाल देंगे आप इस ग्रेवी को कूकर में बना रहे हैं तो प्यास को बारी कटकर कर भी आप डाल सकते हैं लेकिन अगर किसी खुले बर्तर में बनाए तो प्यास को गल्ले में टाइम लगता है यहां मैंने पीस कर पेस्ट बना लिया इसका इसके डाल देंगे दो चमच अद्रक लेसन का पेस्ट इसे डालने के बाद भी एक से दो बार चला ले और अब यहां पर कुछ सूखे मसाले डाल देंगे मसालों में यहाँ पर 1 tablespoon लिया है, मैंने धरिया पौडर, 1 tablespoon लाल मिर्च पौडर, 1 tablespoon हल्दी पौडर नमा का आप अपने टेस्केस आप से डाल दें, उसके बाद यहाँ पर 3 medium size के टमाटर का मैंने paste बना लिया है, वो भी इसमें डाल देंगे अब इसे ढखकर पकने के लिए रख दें, हम 20-25 मिनट के लिए थोड़ा सा पानी डाल कर और यहाँ टमाटर में भी काफी पानी रिलीज होता है, तो इसमें भी अच्छे से पक जाएगा, तो इसको कवर करके रख देंगे, और गोश जब गल जाए इसका, तो यहाँ पर सारा पानी ड्राइ होने तक इसे भूनना है, जब ऑईल इसका उपर आ जाए तब तक इसे भूनना है, तो इसको पहले हम हाई फ्लेम पर भूनेंगे, जब इसका पानी ड्राइ होने लगे, तो मीडियम फ्लेम कर दें इसकी, साथ में इसकी चमच भी चलाते रहना है, ताके मैं इसको भूल लिया है और इसका सारा और आपर आ चुका है जितने विस्यष्की फाने बहुत आले अगर आपको लगे कि इसमें पानी बहुत गम है तो थोड़ा सब इच में डाल कर इसको भूल ले ग्रेवी बिल्कुल तैयार है और अगर आपको लगे कि मटन नहीं गला है आपका मटन थोड़ा देर से गले तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे 10 मिनट के लिए और कवर करके रग दें या कूकर में एक से दोस की सीटी लगा लें तो ये मटन अच्छे से गल जाएगा मसाला डालने के बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए और पका लें और साथ ही मैं यहाँ पर थोड़ा समय हरदनिया भी डाल दूंगी और दो मैंने हरी मिर्च ली है जिसको बीज से कट करके मैंने डाल दिया है अगर आपको ज्यादा स्पाइसी और पसंद है तो आप इसम आप चापाती के साथ यह राइस के साथ सर्फ करें और अगर यह रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजाओ वीडियो को लाइक और शेयर जबूर करें अल्ला हाफिस